हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो सब? मेरा नाम है अमित कुमार, आप देख रहे हैं technical mev चैनल। तो आज हम आपके सामने लेके आए हैं Oppo Reno 8 mobile है जो उसकी वीडियो लेके आए हैं। मैं पर्सनली इसको यूज़ कर रहा हूँ, उसकी मैंने कैमरे को काफ़ी अच्छी तरीके से यूज़ किया है, बहुत शानदार और अच्छी क्वालिटी है भाई। अच्छी तरीके से वीडियो बनाता है, अच्छी तरीके से फ़ोटो है कैप्चर वगैरह करता है, कलर वगैरह हर चीज़ को अच्छी तरीके से मैनेज करता है। मैंने काफ़ी सारे वीडियो वगैरह और इसके जो फ़ोटोज़ वगैरह लिए हैं, तो उसी पर एक वीडियो मैंने आप पर्टिकुलर वीडियो बना के दिखा रहा हूँ कि आप भी देख सकते हो कि किस तरीके की ये वीडियो आती है अपने पास और किस तरीके की वीडियो को, फ़ोटो को, उसके कलर को किस तरीके से मैनेज करता है, कितना जूम रहता है, किस तरीके से जूम करता है, करने के बाद कैसी क्वालिटी रहती है और इसका स्टेबलाइजेशन वो कैसा है और slow-motion है वो कैसा है। इस तरीके की जो वीडियो फोटोज़ वगैरह सारे हैं वो मैंने इसके अंदर सभी के सभी आपको दिखाने की कोशिश की है। तो वीडियो पूरा देखते रहना और ऐसा लगा है कमेंट ज़रूर करना और वीडियो को लाइक कर देना, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Oppo Reno 8 mobile है, अच्छे फंक्शन और फीचर है इसके अंदर, जो अंदर सोनी सेंसर लगे हुए हैं, पीछे सोनी का I M X seven double six लगा हुआ है। वहीं हम सेल्फी की बात करते हैं तो फ्रंट कैमरा है जो उसके अंदर आई सेवन जीरो सेंसर लगा हुआ है।
तो दोस्तों ये एक फ़ोटो है अपने सामने, गमले के अंदर फ़ोटो खींची हुई है, तो फूल की काफ़ी अच्छी फ़ोटो आई है। अपने बैक कैमरे से खींच रहे हैं अभी सारी की सारी फ़ोटोएँ। वहीं हम अगली फ़ोटो की बात करते हैं तो ये देखो दोस्तों, इसके अंदर काफ़ी अच्छा फीचर है जो बैकग्राउंड को ब्लैक कर देता है और शानदार सी एक फ़ोटो अपने सामने खींच के लेके आता है। वहीं हम अगली फ़ोटो की बात करते हैं तो ये दोस्तों बाहर की फ़ोटो है, एक नेचुरल फ़ोटो। तो इसके अंदर काफ़ी अच्छी फ़ोटो आ रखी है, चारों तरफ से कलर वगैरह और डायमिंग रेंज वगैरह सारी अच्छी लग रही है मेरे को। किया है कलर को। वहीं पर एक और फ़ोटो को हम देखते हैं तो ये एक फ़ोटो है और ये एक जूम करके फ़ोटो खींची गई है कि ये नॉर्मल फ़ोटो खींची है। अगली फ़ोटो हमने ट्वेंटी एक्स का जूम किया है जो हमारी यहाँ तक आ जाती है। ये देखो दोस्तों, ये शानदार सा एक गुरुद्वारा की फ़ोटो है, जो मंदिर गुरुद्वारा होते हैं वो वाली है। अपने अगर पिछली फ़ोटो की बात करते हैं तो उसमें वो काफ़ी दूर दिखाई दे रहा है, जो हमें अगर नॉर्मल दिखाई नहीं दे रहा है। और वहीं हम अगर जूम करके खींचते हैं इसको तो ये जूम करके फ़ोटो हमने खींची है। इस जूम के अंदर ये शानदार सा हमको मंदिर जो है दिखाई दे रहा है। जूम कैपेसिटी काफ़ी अच्छी है, ट्वेंटी एक्स का हाईएस्ट जूम है, वहीं टेन एक्स में हम बहुत अच्छी इसके अंदर जूम के अंदर फ़ोटो खींच सकते हैं। वहीं हम आगे की फ़ोटो के अंदर बात करते हैं तो दोस्तों ये एक सुबह सुबह की फ़ोटो है, सुबह की फ़ोटो का नज़ारा है। इस फ़ोटो के अंदर काई कलर वगैरह और जो बादल वगैरह, सामने से सूरज की लाइट वगैरह, शानदार फ़ोटो है। अच्छी तरीके से कलर करेक्शन वगैरह को इसने मैनेज किया है। वहीं हम अगली फ़ोटो की बात करिए, ये एक नेचुरल फ़ोटो है, सारे कलर वगैरह शानदार दिखाई दे रहे हैं, ना ज़्यादा पंची है ना कोई और, नॉर्मल सी फ़ोटो लग रही है, देखने में काफ़ी खूबसूरत और अच्छी लग रही है। वहीं हम इसको एक्सपर्ट जो ऑप्शन है इसके अंदर खुद से हमने इस, अपने हिसाब से इसका वाइट बैलेंस और फोकस वगैरह सेट करके हमने इसको खींचा है। इसमें देखते हैं कि बहुत ही शानदार जो पीछे का बैकग्राउंड है उसने ब्लर करके और अपने को एक सब्जेक्ट पे फोकस करके इसने फ़ोटो खींचा है। तो ये एक बहुत शानदार फ़ोटो है। स्पेशली ये बड़े कैमरे होते हैं उनमें इस तरीके की फ़ोटोग्राफी आती है। इसमें भी ये क्लोजली करके एक फ़ोटो खींचा है जिसकी वजह से ये शानदार से ऐसे इस टाइप के जो पिक्चर्स निकल के आती है अपने सामने। तो ये देखो दोस्तों, एक और हमने फ़ोटो खींची है। अगर जो ऑब्जेक्ट है इसको हम कैप्चर कर रहे हैं तो सामने दिखाई दे रहा है, ये इसने जो पास में था इसके उसको इसने ब्लर कर दिया है और जो दूर की जो फोकस करना है वो सामने फोकस करके और अच्छी तरीके से एक फ़ोटो को खींचा है। बहुत ही इस तरीके की फ़ोटो बहुत सुंदर होती है। वहीं हम दोस्तों अगर इसकी बात करते हैं तो ये एक नॉर्मल फ़ोटो है, स्काई कलर है, आप पीछे देख सकते हो, इसमें स्काई कलर थोड़ा लाइट दिखाई दे रहा है। वहीं हम दूसरी फ़ोटो की बात करते हैं तो ये एच डी आर फोटो है, तो इसके अंदर इसने कलर को काफ़ी अच्छे से मैनेज किया है। वहीं हम बात करते हैं फ़ोटो की तो इसके अंदर पोर्ट्रेट मोड की बात करते हैं। ये देखो दोस्तों आर्टिफिशियल लाइट के अंदर तो इसने क्या किया है, पीछे की जो बैकग्राउंड है स्पेशली उसको ब्लर करके और बहुत शानदार सा जो बबल्स बनाए हैं ना, ये देखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं। इस तरीके का जो पोर्ट्रेट है वो मतलब मेरे को रियल में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। मेरे पास दूसरा मोबाइल था पहले, उसके अंदर है ना इस तरीके के बबल्स वगैरह नहीं आते थे। ये वाला मोबाइल मैंने देखा है तो मतलब बैकग्राउंड एक तो ब्लर कर देता है, प्लस दूसरा जो ये बबल्स बनते हैं बहुत ही सुंदर देखने में लगते हैं फ़ोटो के अंदर। वहीं हम ये मेरी फ़ोटो इसके अंदर भी इसने इस टाइप का ही किया है, पीछे की बैकग्राउंड को इसने आउट करके और जो ऑब्जेक्ट वगैरह जो या लाइटिंग है या कुछ है उसको इसने बबल्स बना दिए हैं, तो ये काफ़ी शानदार है। वहीं हम अगली फ़ोटो की बात करते हैं तो ये एक थोड़ा सा साइड से थोड़ा साइड करके फ़ोटो खींचा है, तो इसने ये शानदार चीज़ ऑटोमेटिकली इसने एआई के थ्रू मतलब शानदार चीज़ खींची है कि सामने की जो साइड है उसको उसने ब्लर करके और बबल्स बना दिए हैं और जो इसकी मेन फ़ोटो को और पीछे बैकग्राउंड को इसको सही रखा है ताकि फ़ोटो एकदम नेचुरल तरीके से शानदार आए। वहीं हम आगे एक और फ़ोटो की बात करता हूँ तो ये एक सिंपल फ़ोटो है जो ब्लर नहीं की हुई है, इसने कलर वगैरह को बहुत ही शानदार तरीके से मैनेज करके और एक अच्छी क्वालिटी की फ़ोटो अपने सामने लेके आया है। लाइटिंग जो आर्टिफिशियल लाइट के अंदर ये देखो दोस्तों, इसने फिर से एक बहुत शानदार सी फ़ोटो खींची है। वहीं हम दिन के अंदर बात करते हैं तो दिन के अंदर इसने इस तरीके से फ़ोटो को कैप्चर किया है। मैं कहता हूँ फ़ोटो की क्वालिटी बहुत ही शानदार अच्छी आती है और बैकग्राउंड इसने ब्लर जो किया है शानदार है। इसका पोर्ट्रेट मोड बहुत ही बढ़िया है, एकदम शानदार, मज़ा आ जाता है देख के फ़ोटो को। एक मेरी एक और फोटो है, इसमें भी देखो बैकग्राउंड को इसने बहुत ही अच्छे तरीके से ब्लर करके और अपने को एक शानदार सी फ़ोटो, पोर्ट्रेट मोड है जो इसका बहुत शानदार है। जो अगर अपने को कुछ भी जगह दिखाई दे रही है, कुछ लाइटिंग आ रही है तो उसको इसने ब्लर कर दिया है और बबल्स बना दिए हैं, तो देखने में बहुत ही शानदार लगती है। वहीं हम ये दिन की एक फ़ोटो है जो सिंपल तरीके से खींची हुई है, तो ये भी बहुत शानदार है। वहीं मैंने एक दिन के अंदर चाँद की फ़ोटो खींची है मैंने एक, तो काफ़ी जूम करके फ़ोटो खींची हुई है। ये बीस एक्स का जो ट्वेंटी एक्स का जूम है, ये कुछ इस तरीके से फ़ोटो आई है। पीछे का जो मेन कैमरा है उससे हमने ये दिन की फ़ोटो लेके देखी है। अब हम नाइट फ़ोटो के अंदर देखते हैं कि किस तरीके से इसकी परफॉर्मेंस है।
ये एक मैंने रूम के अंदर मेरी फ़ोटो खींची है, ये नॉर्मल फ़ोटो है बिल्कुल, मतलब हल्की लाइट थी तो उसके अंदर खींचा तो ये है। फिर इसके बाद में इसका नाइट मोड ऑन किया, उसके बाद में फ़ोटो खींची तो ये देखो दोस्तों बहुत ज़्यादा मतलब फ़र्क आ रहा है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि कैसी क्वालिटी है इसकी। ओप्पो reno8 मोबाइल है जो शानदार है इसका कैमरा और नाइट के अंदर भी बहुत अच्छी परफॉर्म जाती है। तो उसके बाद में एक बाहर की साइड में थोड़ा सा हल्की लाइट थी, जो इस फोटो में कार के साइड में जो लाइटिंग आपको दिख रही है, बल्ब जलता हुआ, ये इतनी लाइट नहीं थी, बहुत कम लाइट थी। मैंने वैसे ही फ़ोटो खींच लिया, मैं क्या देखता हूँ तो इसने एक्चुअल में जब ऑन करके सामने किया तब इतनी अच्छी फ़ोटो, जब मैंने इसको कैप्चर करके और देखा तो इसने मैनेज करके फ़ोटो को जो फिक्स करके और तब ऐसी क्वालिटी अपने सामने लेके आया। तो ऐसा लगता ही नहीं है कि यार ये कोई मतलब लाइट ज़्यादा है या कम है, ऐसा लगता है कि काफ़ी अच्छी लाइट है। कैमरा भी नाइट के अंदर अच्छी, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस। नहीं, मैंने एक आर्टिफिशियल लाइट, ग्रीन लाइट बाहर की साइड जगा के देखी तो ये कुछ इस तरीके से शानदार अच्छी फ़ोटो आई। हकीकत में अपने देखें तो बाहर अंधेरा था काफ़ी, लेकिन फिर भी इसने बहुत अच्छी तरीके से इसको कैप्चर किया है। और बिल्कुल सारी लाइट मैंने ऑफ कर दी, बिल्कुल अंधेरा था। अगर हम नॉर्मली देखें ना तो बिल्कुल अंधेरा था, बिल्कुल कुछ नहीं दिखाई दे रहा था। मैंने इस कैमरे से उसको फ़ोटो को कैप्चर किया तो उसके बाद में कुछ इस तरीके की हमें परफॉर्मेंस दिखाई देती है। वहीं हम अगर नाइट मोड ऑन करके इसका मैंने फ़ोटो खींचा तो ये देखो दोस्तों बिल्कुल भी कोई लाइटिंग नहीं थी, पीछे की लाइट जो थी उसको इसने काफ़ी अच्छी तरीके से मैनेज करके और मतलब ऐसा लगता है कि जैसे अपने को दिखाई दे रहा है कुछ ना कुछ, कुछ आर्टिफिशियल लाइट लगी हुई है या कहीं से भी कुछ रोशनी आ रही है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। तो नाइट मोड काफ़ी अच्छा है इसका। वहीं हम एक मैंने चाँद की फ़ोटो खींची, ये नॉर्मल कैमरे से मैंने फ़ोटो खींची, उसके बाद में मैंने इसको जूम करके और फिर ये देखो दोस्तों इसने जूम करके यहाँ तक लिया है चाँद की फ़ोटो को, तो इसका जूम भी ठीक है, उतना ज़्यादा नहीं है कि जैसे एक होता है ना हंड्रेड एक्स, कई जो फ़ोन थे वो बिल्कुल क्लोज लिए थे, लेकिन उतना नहीं है, लेकिन ठीक है आप इसको अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो। ट्वेंटी एक्स का जूम है। वहीं हम अगर बात करते हैं अल्ट्रा वाइड एंगल की, तो ये एक नॉर्मल फ़ोटो है जो मैंने खींची है। उसके बाद में मैंने जो अल्ट्रा वाइड ऑन करके ये फ़ोटो खींचा है, ये देखो दोस्तों काफ़ी अच्छी फ़ोटो आई है। देखो इसने साइड से, अगर हम पिछली फ़ोटो की बात करते हैं तो उसके अंदर देखो साइड के अंदर जो घर थे वो आधे आधे दिखाई दे रहे हैं। वहीं हम दूसरी फ़ोटो के अंदर बात करते हैं तो ये देखो दोस्तों दोनों तरफ से इसने अच्छे तरीके से दोनों घर को भी साथ में ले लिया और कलर भी शानदार है इसका, इस फ़ोटो का। तो उसके बाद में हम बात करते हैं जो इसके अंदर टू मेगापिक्सल का जो मैक्रो लगा हुआ है, तो मैक्रो से मैंने इस तरीके की फ़ोटो खींची है। तो ये देखो दोस्तों बहुत ही शानदार दिन के अंदर बहुत अच्छी तरीके से इस फ़ोटो को खींचा है और देखने में लगता है कि यार एक मैक्रो शॉट है। वहीं हम आगे की फ़ोटो के अंदर देखते हैं तो ये भी एक काफ़ी अच्छी फ़ोटो आ जाती है। ये भी एक जो अल्ट्रा मैक्रो शॉट से फ़ोटो खींची है तो ये भी एक शानदार फ़ोटो है। तो अल्ट्रा जो मैक्रो टू मेगापिक्सल का है वो ठीक है, अच्छी क्वालिटी, ज़्यादा मतलब हाई फाई भी नहीं कह सकते और बेकार भी नहीं कह सकते, तो अच्छी क्वालिटी है। एक ये फ़ोटो है ग्रीन और फूल की, पीछे की बैकग्राउंड को इसने आउट कर दिया है और फोकस को एक अच्छे तरीके से बैलेंस किया है। तो दोस्तों ये इसके बैक कैमरे के जो तीनों कैमरे हैं उनको हमने टेस्ट करके दिखा दिया है। अब हम करते हैं फ्रंट कैमरे में सेल्फी कैमरा जो हमारा है बत्तीस मेगापिक्सल का, उसकी बात करते हैं। तो उसके अंदर हमने फर्स्ट जो फ़ोटो खींची है वो मैंने खींची है ये इस तरीके की। तो इसके अंदर देखो फ़ोटो बहुत ही शानदार आ जाती है और बैकग्राउंड भी जो इसने ब्लर किया है वो बहुत ही अच्छा मतलब दिखाई दे रहा है। वहीं हम अगर इसके कुछ फंक्शन है अंदर के उसको ऑन करके देखते हैं तो बैकग्राउंड को ब्लैक करके खुद को कलर रखा है। तो ये इसके फीचर्स हैं, आप हो इस तरीके की फ़ोटो ले सकते हो। अगली फ़ोटो में बात करते हैं तो ये कुछ इस तरीके की फ़ोटो है, जो पीछे का बुक इफेक्ट है वो शानदार रहता है। जो चीज़ें होती है उनको ब्लर करके और बबल्स बना देता है। दोनों में ही फ्रंट और बैक दोनों के अंदर ये अच्छी क्वालिटी। एक ये फ़ोटो है जो पीछे की साइड में ब्लर कर देता है और सामने को अपने ब्राइट टोन वगैरह शानदार रहती है, ना तो ओवर सेचुरेट करता है और ना ही आर्टिफिशियल करता है। तो नॉर्मल फ़ोटो में मतलब शानदार आती है ये चीज़ें। अगर हम के सेल्फी कैमरे में अगर पीछे से अपने बिल्कुल कैमरे के सामने अगर सूरज हो, सूरज तो अपने फ़ोटो कैसे आएगी, तो ये फ़ोटो उसी तरीके की है। इसके जो मैं मेरे पीछे सूरज है और मैंने इसके सामने फ़ोटो खींची है तो ये कुछ इस तरीके की फ़ोटो आएगी। वहीं हम बात करते हैं इसके पोर्ट्रेट मोड की, अगर सामने सूरज हो तो फिर भी इस तरीके का ये फ़ोटो खींच लेता है। वही हम आर्टिफिशियल लाइट की बात करते हैं तो कुछ इस तरीके की कलर और रंगीन लाइट के अंदर जो सेल्फी लेता है। फ्लैश जो इसकी है फ्रंट के अंदर मतलब स्क्रीन भी बिल्कुल डाउन कर दी तो भी इस तरीके की अपने पास फ़ोटो आ जाती है। तो काफ़ी अच्छी फ़ोटो बोलेंगे हम, बिल्कुल अंधेरा होने के बावजूद इसने अच्छी तरीके से फ़ोटो को कैप्चर कर लिया है। वहीं हम अगर लाइटिंग की बात करते हैं तो कुछ इस तरीके की बल्ब जगा के मैंने ये लाइट के साथ में ये फ़ोटो खींची है, तो ये भी बहुत अच्छी है। तो सेल्फी कैमरा भी शानदार है इसका, बहुत ही मैंने दिन में रात में और हर जगह ट्राई किया है, तो ये चीज़ बहुत ही शानदार और अच्छी है। वहीं अगर दोस्तों हम अगर इसके जूम की बात करते हैं, जूम हम आपको करके दिखाते हैं, ये आपके सामने। वहीं अगर हम दोस्तों इसके स्टेबलाइजेशन की बात करते हैं तो मैं अब रनिंग करता हूँ स्टेप पर, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप जो ये लगे हुए हैं पीआरसी स्लिप पर, इन पर चलते हैं तो कैमरा हिलता है। तो हिलते समय अपने देखेंगे कि किस तरीके से अपना कैमरा वर्क कर रहा है इसका वीडियो। तो मैं अभी आपके सामने चल रहा हूँ इस पर और थोड़ा स्पीड से चल रहा हूँ ताकि पता लगाया जा सके कि किस तरीके से कैमरा मैनेज करता है स्टेबलाइजेशन को।
रियली दोस्तों वास्तव में बहुत ही अच्छा मैनेज कर रहा है। हकीकत में मैं बहुत ही ऐसे मतलब झटके से चल रहा हूँ ताकि कैमरा हिले और अपने को पता चले, लेकिन कैमरा इस चीज़ को बहुत ही स्ट्रॉन्गली मैनेज कर रहा है, बहुत ही अच्छा। इसके अंदर ओप्पो और जो reno 8 मोबाइल है इसके अंदर ये बहुत ही शानदार अच्छी तरीके से इस चीज़ को मैनेज कर रहा है, बहुत बढ़िया तरीके से अपने को एक स्मूथ वीडियो बनाकर दे रहा है।
वही हम दोस्तों इस वीडियो के अंदर कोई भी कलर को सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे हमने लाल कलर को सिलेक्ट किया है। अब ये क्या है, लाल कलर को ही वीडियो में लाल कलर दिखाएगा, बाकी का जो बैकग्राउंड है उसको ब्लैक कर देगा। तो जितने भी ऑब्जेक्ट वगैरह जो अपने सामने चल रहे हैं तो वो अगर लाल कलर के अंदर है तो उसको सिलेक्ट कर लेगा और बाकी को ब्लैक दिखाएगा। वहीं हम इस वीडियो के अंदर ग्रीन कलर को सिलेक्ट करते हैं और ये ग्रीन कलर को बहुत ही अच्छी तरीके से अपने सामने शो कर रहा है और बाकी वीडियो को ब्लैक कर दिया है। वहीं हम एक और वीडियो के अंदर बात करते हैं तो इस वीडियो के अंदर हमने ब्लू कलर को सिलेक्ट किया है, ब्लू कलर को इसने सिलेक्ट कर लिया है, बाकी को जो जितना भी वीडियो चल रहा है बाकी को ब्लैक एंड व्हाइट कर दिया है। वही हम इस वीडियो की बात करते हैं तो ये एक slow-motion video है जो काफ़ी अच्छी तरीके से इसमें तीन मोड है। तो हमने 240 वाला सिलेक्ट किया है तो इस पर ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है। तो आराम से और बढ़िया तरीके से इसमें तीनों ही मोड मैंने चला के देखे तो अच्छी तरीके से वर्क करते हैं और बहुत ही अच्छी सुपर slow-motion इसके अंदर है, तो शानदार है ये चीज़। कोई भी ऑब्जेक्ट जो कोई भी पर्सन चल रहा है, मूवमेंट कर रहा है, उसको बहुत ही आसानी से और slow-motion में रिकॉर्ड करता है। तो ये शानदार चीज़ है इसकी। तो कैमरा ओवरऑल फ़ोन मोबाइल सब एकदम बढ़िया है।
तो हमने सारी वीडियो और photography टेस्ट कर ली है। तो मैंने बताया था लास्ट में मैं अपना ओपिनियन बताऊंगा इस कैमरे और मोबाइल के बारे में। तो मोबाइल और कैमरा बहुत ही शानदार है, बहुत ही अमेजिंग photography, वीडियोग्राफी और जिसका altra wide angle है, slow-motion है, photography दिन में नाइट के अंदर सारी बहुत ही अमेजिंग और मज़ेदार है। मैं तो पर्सनली इसको यूज़ करता हूँ। पहले मेरे पास एक मोबाइल था, वो, वो भी वो बहुत शानदार था, लेकिन इसको लेने के बाद में मैं सोच रहा हूँ यार वो थोड़ा सा अब उसके अंदर कमी आ गई, क्योंकि ये उससे मतलब 21 है। ये वीडियो को लाइक करना और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।